सभी को ग्रीटिंग। तो हरियाणा जीके की क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं। तो आज जो हम ज़िला पढ़ने वाले हैं वो आप देख सकते हैं, जींद ज़िला आज हम पढ़ेंगे। तो जींद ज़िला का जो पुराना नाम है वो जयंतीपुरा था। महाभारत के युद्ध से पहले पांडवों ने अपने कुल देवी जयंती देवी, जिसको विजय देवी बोला जाता है, जीत की देवी बोला जाता है, उसका यज्ञ कराया था या हवन कराया था। तो यहाँ पर मंदिर था जयंती देवी का, तो इसके आसपास के इलाके को जयंतीपुरा कहा जाने लगा, जिसको आज वर्तमान में हम जींद कहते हैं। तो जींद का जो पुराना नाम है वो जयंतीपुरा है। उम्मीद आप इतनी बात समझ गए होंगे। तो जींद का पुराना नाम क्या है? जयंतीपुरा। ठीक है, पांडवों की क्या थी? कुल देवी थी। तो इन्होंने यहाँ पे महाभारत के युद्ध से पहले यहाँ पे यज्ञ कराया था। उम्मीद आप इतनी बात समझ गए। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम इसको भी पूरी ट्रिक के साथ मैं आपको सिखा दूंगा। अब इसमें आपको सबसे पहले ट्रिक को गुनगुनाना होगा। सब मैं आपको ट्रिक समझा देता हूँ क्या है। ट्रिक बहुत ही फ़नी है, आपको वैसे याद हो जाएगी। ठीक है, एक नाना था और वो भूरा था। एक नाना था जिसका नाम भगता था और वो भूरा था। अपनी भाषा में जो ज़्यादा होता है उसको कहते हैं जमा, जमाकती, है ना, ऐसे करके बोलते कि जमाकती। तो जमा भूरा भगता नाना, जमा के था भूरा भगता नाना। तो जमा भूरा भगता नाना, वो एक बार क्या था, जब वह मतलब अपनी जवानी में था तो बुलबुल रानी को बहुत ही पसंद किया करता था। तो वो बुलबुल रानी को कुछ कह नहीं पाया उस टाइम पे। तो बाद में क्या हुआ, जब वो बूढ़ा हो गया, तो बूढ़ा होने के बाद तो कौन क्या कहता है, ठीक है, कोई कुछ कहता ही नहीं। तो फिर भी बाद में उसने क्या किया कि बूढ़ा होने के बाद उसने अपने सच्चे दिल के दर्द, <laughs> ठीक है, सच्चे दिल के दर्द को सुना पाया। यानी ट्रिक क्या है, जमा बूढ़ा भगता नाना बुलबुल रानी को सच्चे दिल के दर्द सुना पाया। फिर से, जमा बूढ़ा भगता नाना बुलबुल रानी को सच्चे दिल के दर्द सुना पाया। ठीक है, ये ट्रिक जो होती है वो केवल इसलिए होती है कि जिससे हम वर्ड फॉर्मेशन कर सकें। ठीक है, इसके अलावा इसका कोई पर्पज़ नहीं है। सबसे पहले यहाँ जमा से हमें या क्या याद रखना है, तो सबसे पहले यहाँ जमा से हमें याद रखना है जामनी गांव। तो जामनी गांव कहाँ पर है? जींद में। इसको ऋषि जमदग्नि का गांव कहा जाता है। इसको ऋषि जमदग्नि का गांव कहा जाता है। जामनी गांव, जामनी तीर्थ या जामनी से संबंधित अगर कुछ भी क्वेश्चन आता है तो आप सीधा आंसर लगाएंगे कहाँ पर होगा? जींद में। कहाँ पर होगा? जींद में होगा। उम्मीद आप समझ गए जमा से क्या बन गया? जामनी।
अब यहाँ भू, सबसे पहले भू से क्या याद रखना, तो भूतेश्वर मंदिर है। जींद में रानी तालाब के बीचों बीच एक मंदिर है जिसको भूतेश्वर मंदिर कहा जाता है और ये भगवान शिव जी का मंदिर है। तो आप वैसे भी जानते होंगे कि शिव जी के आसपास बहुत ही भूत मंडराते रहते हैं। तो भूतेश्वर मंदिर किसका मंदिर है? शिव जी का मंदिर है। कहाँ पर है? जींद में। किसके बीच में? रानी तालाब के बीच में है, ठीक है। रा से याद रखना राम राय तीर्थ। रा से क्या याद रखना है? राम राय तीर्थ कहाँ पर है? तो ये भी जींद में है। आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमें याद रखना है भय से या भगता से हमें याद रखना है। आपको भय से याद रखना है। मैं फिर से बता देता हूँ, अगर आपको ट्रिक अच्छी लगती है तो आप ट्रिक कीजिए, अदरवाइज़ आप कंटेंट पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो भय से याद रखना भैंस, और आप सभी को पता है कि जींद में सबसे ज़्यादा मुर्रा नस्ल की भैंस पाई जाती हैं। मुर्रा नस्ल की भैंस सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है? जींद में। जहाँ पे भैंस ज़्यादा होंगी तो वहाँ पे मिल्क भी ज़्यादा होगा, और जहाँ पे मिल्क ज़्यादा होगा उसको मिल्क सिटी कहेंगे। तो मिल्क सिटी किसे कहा जाता है? जींद को। मुर्रा नस्ल की भैंस कहाँ मिलती है? जींद में। अब जो हरियाणा है, हरियाणा प्रदेश ने आंध्र प्रदेश को साठ हज़ार मुर्रा नस्ल की भैंसें दी हैं। हरियाणा ने आंध्र प्रदेश को साठ हज़ार मुर्रा नस्ल की क्या दी हैं? भैंस दी हैं। अब आप ये कहेंगे जहाँ पे भैंसें ज़्यादा होंगी तो वहाँ पे भैंस मरेंगी भी, जब मरेंगी तो उनकी चमड़ियाँ भी काम आएंगी, तो वहाँ पे चमड़ा उद्योग भी है। तो जींद में क्या है? चमड़ा उद्योग है। और आप सभी को पता है कि जो ये मुर्रा नस्ल की भैंस होती है इनको ब्लैक गोल्ड या काला सोना कहा जाता है। मुर्रा नस्ल की भैंसों को ब्लैक गोल्ड या काला सोना कहा जाता है। आगे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ग से याद रखना राजा गणपत सिंह का किला। राजा गणपत सिंह का जो संबंध है वो जींद से है। अब की बार ग्राम सचिव के पेपर में भी ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें गजपत लिखा हुआ था। तो राजा गजपत या गणपत सिंह का किला या राजा गजपत का जो संबंध है वो जींद से है, ठीक है। आगे बढ़ते नाना से आपको याद रखना नारायणगढ़, और ये जो नारायणगढ़ है ये भगवान विष्णु का गांव है। किसका गांव है? भगवान विष्णु का गांव गांव है, और ये कहाँ पर है? तो जींद में। आगे बढ़ते हैं। आगे आपको दिखा बुलबुल, तो बुलबुल टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? जींद में। इससे पहले सिरसा में कौन सा था? Kala Titar tourist complex. Bulbul tourist complex कहाँ पर है? तो जींद में है। एक वैसे याद रखना बरहा तीर्थ, तो बरहा तीर्थ भी जींद में है। एक याद रखना बीर बारा वन आरक्षित क्षेत्र, बीर बारा रिजर्व फॉरेस्ट एरिया, ये 2007 में बनाया गया था। तो बीर बारा वन आरक्षित क्षेत्र कहाँ पर है? तो जींद में है। कब बना था? 2007 में बना था। रानी से आपको याद होगा रानी तालाब, जिसके बीचों बीच भूतेश्वर मंदिर है, कहाँ पर है? जींद में है। आगे बढ़ते को, कौन से बच्चे आपको याद रखना, कविता दलाल। कौन याद रखना है? कविता दलाल। आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते होंगे, मेरा ये फेवरेट शो ही हमेशा से रहा है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर है कविता दलाल। तो आप देख सकते हैं कि ये इंटरनेशनल गेम है डब्ल्यू डब्ल्यू ई, वहाँ पर ये कविता दलाल गई है जो जींद से संबंध रखती है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है ज़रूर। आगे बढ़ते हैं तो सच्चे से याद रखना है, सच्चा सौदा मेला लगता है और ये किसकी याद में रखता है? तो सिखों के नौवें गुरु थे तेग बहादुर। सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर की याद में सच्चा सौदा मेला लगता है। कहाँ पर लगता है? तो ये जींद में लगता है। उम्मीद आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे तो ये तो यहाँ सच्चे से जैसे याद रखना है, चौधरी रणवीर सिंह। चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी है ये 2014 में बनी थी। कहाँ पर है? तो ये जींद में। चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी 2014 में कहाँ पर है? जींद में है। आगे आपके सामने नजर आया दिल। तो दिल से तो आप याद ही रख सकते हैं कि हरियाणा का दिल किसे कहा जाता है? जींद को, क्योंकि हरियाणा बीचों बीच पड़ता है, मतलब भौगोलिक स्थिति से आप समझ लेंगे तो ये बीच में ही पड़ता है, तो एक प्रकार से ये दिल का ही काम करता। तो ये हरियाणा का दिल किसे कहा जाता है? जींद को। अगर क्वेश्चन हमसे पूछ ले कि हरियाणा का राजनीतिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से जो दिल है वो कौन है? वो रोहतक है। राजनीतिक दृष्टि से पूछेगा तो रोहतक, वैसे पूछेगा तो कौन होगा? जींद होगा, ठीक है। आगे दर से द से याद रखना धमतान साहिब गुरुद्वारा। धमतान साहिब गुरुद्वारा कहाँ पर है? तो जींद में है। और दूसरे वाले द से याद रखना दुंदुआ तीर्थ, दुंदुआ तीर्थ, दुंदुआ तीर्थ याद रखना कि यहाँ भीम ने दुर्योधन को ढूंढ ढूंढ के पीटा था। मतलब यहाँ पे जो दुर्योधन था वो छिप गया था महाभारत युद्ध में, तो यहाँ पर भीम ने दो दिन ढूंढता रहा वो, फिर उसके बाद उसको पीटा, ठीक है। तो ढूंढ ढूंढ के पीटा, ऐसे याद रखेंगे। से से याद रखेंगे राजा स्वरूप सिंह है यहाँ के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में यहाँ के राजा रहे थे। राजा स्वरूप सिंह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जींद के क्या रहे थे? राजा रहे थे। उम्मीद आप समझ गए होंगे। आगे याद रखेंगे तो सुना से ही आपको याद रखना है, नाग ना से याद रखना नाग अक्षेत्र तीर्थ है ये कहाँ पर है? तो सफ़ीदों के अंदर है। नाग अक्षेत्र तीर्थ कहाँ? सफ़ीदों। सफ़ीदों कहाँ? जींद में। पैसे याद रखना पांडु पिंडारा तीर्थ, यहाँ पर जो पांडवों थे उन्होंने सोमवती अमावस्या का वेट किया था और ये श्राप भी दिया था कि कलयुग में तुम बार बार आओगे, ऐसे कुछ करके, ठीक है। तो पांडु पिंडारा तीर्थ कहाँ पर है? तो जींद में है। इसको हरियाणा का लघु हरिद्वार कहा जाता है। इसको हरियाणा का क्या कहा जाता है? लघु हरिद्वार कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं।
आगे पैसे आपको याद रखना है पुष्कर तीर्थ, तो पुष्कर तीर्थ भी कहाँ पर है? जींद में। यहाँ पे बहुत सारे तीर्थ हैं, ठीक है। तो पुष्कर तीर्थ भी कहाँ पर है? जींद में है, ठीक है। उम्मीद आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं से, और एक बार ऐड कर लेना, चाहे वैसे आप याद कर सकते हैं, अगर आप ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप वैसे भी इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार इसको समझ लीजिए। है से आपको याद रखना हैबतपुर गांव। हैबतपुर जो गांव है यहाँ पर हरियाणा का सबसे पहला सचिवालय बना था। हरियाणा का प्रथम सचिवालय कहाँ पर था? जींद में। जींद के कौन से गांव में था? हैबतपुर गांव में। जींद के हैबतपुर गांव में था। दूसरा आपको याद रखना है हैसेंडर तीर्थ, कपिल मुनि का जन्म इसे कहा जाता है, यहाँ पर हुआ था। तो हैसेंडर तीर्थ भी कहाँ पर है? तो ये भी हमारा जींद में ही पड़ेगा। तो ये कुछ बातें थी जो हमने सीखी हैं। यहाँ पे कुछ और भी बातें हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। दो तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं, ठीक है। यहाँ पे दो पॉइंट देख लीजिएगा। एक आपको याद रखना है विकास राणा, ये कौन है? पर्वतारोही। कहाँ से संबंध रखते हैं? जींद से। ये तीनों के तीनों प्रीवियस ईयर पेपर है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कह सकते हैं। विकास राणा कहाँ से? जींद से। क्या है? माउंटेनियर है, पर्वतारोही हैं। एक मंजीत कुमार है, 800 मीटर की रेस। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि मंजीत कुमार जो खिलाड़ी हैं वो कितने रेट मीटर की रेस लगाते, तो वो 800 मीटर की रेस लगाते हैं, ठीक है। एक युजवेंद्र चहल हैं, युजवेंद्र चहल क्रिकेटर हैं, ठीक है। एक विकास नारा, विकास राणा पर्वतारोही, मंजीत कुमार 800 मीटर की रेस एथलीट हैं, युजवेंद्र चहल क्या है? क्रिकेटर हैं। तो उम्मीद आप इतनी बात भी समझ गए होंगे। आगे मैं इनकी तहसील आपको याद करा देता हूँ, ठीक है। तो लास्ट में तो आपको बता दिया था कि ये रानी कलावली का डब्बी नत्थु है, तो वो सिरसा तो आपको याद हो गया होगा। अब मैं आपको जुलाना, सॉरी इसकी जींद की भी मैं तहसीलें आपको याद करा देता हूँ कि जींद की तहसीलें कौन कौन सी हैं। तो जींद की तहसीलों को याद कराने से पहले आपको एक इमेज बनानी है। इमेज क्या बनानी है कि एक कौन था, तो यहाँ पर एक, एक सफ़ेद पिल्लू था। पिल्लू नहीं बोलते हैं जो कुत्ते का बच्चा होता है उसको पिल्लू कहा जाता है ना। जैसे हम छोटे छोटे बच्चे हुआ करते तो वो मलोटना नहीं मांगते थे कि जैसे जब छोटे छोटे पिल्लू को खिलाने के लिए हर घर में रोटी मांगी जाती थी तो उसको पिल्लू बोलते हैं ना, पिल्लू। तो एक सफ़ेद पिल्लू था, ठीक है, और उसको झुलाना था। झुलाते नहीं हम, झूले से झुलाते हैं। तो एक सफ़ेद पिल्लू था, तो सफ़ेद पिल्लू को झूले से झुलाना था और बहुत ही ऊंचा झुलाना था। तो एक मूवी भी आई थी, आपने देखी होगी, जिसमें अक्षय कुमार कुत्ते के पीछे लगे रहते हैं ना, वो कुत्ते वाली मूवी आपने देखी होगी अक्षय कुमार की। तो वो हमेशा ही वो जो उसकी मालकिन होती है हमेशा ही उसको वो सताती रहती है, ठीक है। तो याद रखना कि सफ़ेद पिल्लू को ऊंचा झुलाना वरना जी लेवा। ऐसे याद रखना कि एक मालकिन है जो अपने नौकर को कहती है कि जो ये सफ़ेद पिल्लू है इसको ऊंचा ऊंचा झुलाना है, अगर ऊंचा ऊंचा नहीं झुलाओगे तो मैं जी ले लूँगी तुम्हारा, क्या ले लूँगी, जी, ठीक है।
अब वैसे हरियाणा में ही तो बोलते हैं कि जी काट दूंगे ना, तो <laughs> खैर छोड़िए। सफ़ेद पिल्लू को ऊंचा झुलाना वरना जी लेवा। आपको दो तीन बार बोलना है कि सफ़ेद पिल्लू को ऊंचा झुलाओ, झुलाना वरना जी लेवा। तो सफ़ेद से याद रखेंगे सफ़ीदों। सफ़ीदों का पुराना नाम क्या था? सर्प दमन। सफ़ीदों का पुराना नाम क्या था? सर्प दमन था। उसके बाद पिल्लू खेड़ा याद रखना है, फिर उचाना, जुलाना, नरवाना, जींद और अलेवा। फिर से सफ़ीदों, पिल्लूखेड़ा, उचाना, जुलाना, नरवाना, जींद, अलेवा, ये तहसीलें आपको याद रखनी है। तो उम्मीद आपको जींद जिला कंप्लीट समझ में आ गया होगा। इसको आप दो तीन बार देख देख के लिखिए, फिर बिना देख के लिखिए, बार बार बोलते रहिए, दूसरे को सुनाते रहिए, आपस में बड़बड़ाते रहिए, ठीक है, तब जाके चीज़ें याद होंगी, अदरवाइज़ नहीं हो सकती। तो आज की क्लास इतना ही रहेगी। Thank you for today enjoying the class. Thank you for today.